ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी, आज बहुत यम्मी सी recipe लेके आए जिसको बड़े हो या बच्चे एकदम उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे। तो चलिए बनाते हैं। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज ये हमने ले ली है दो तुरई। देखिए इसे कहीं कहीं तुरई कहते हैं, कहीं नेनुआ कहते हैं। तो चलिए इसके आज हम recipe बनाते हैं। देखिए तुरई बच्चे खाने में बिल्कुल नहीं, बिल्कुल मतलब दूर से ही भागते हैं। तो आज हम ऐसी recipe लेकर के आए हैं जो कि बहुत टेस्टी। तो ये देखिए कुछ हमने मसाले ले लिए हैं जो कट कर लिए हैं। ये देखिए एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्च और दो से तीन प्याज कट कर लिए हैं रफली। तो इसे हम काट लेंगे। देखिए एक हरा मिर्च थोड़ा सा लाल हो गया था, बहुत अच्छा, तो वो अच्छा लगता है डालने में, इसलिए हमने उसको डाला है। तो देखिए हमने चढ़ा दी अपनी गैस पे, ऑन कर दी है गैस, और इस पर हम इस तरह से रखेंगे अपने नेनुआ या तुरई। इसको हम भून लेंगे तो इसमें जो स्मोकी फ्लेवर आएगा तो ये लगेगा कि हमारी तुरई जो है वो हमने आग पर पकाई है, तो इस वजह से वो बहुत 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 अच्छा फ्लेवर आएगा। तो ये गाइस हम बनाने जा रहे हैं turai Ka Bharta या turai ka chokha। तो इस जो हमने मसाले रखे हैं उनको हमने ग्राइंड कर लिया है, देख सकते हैं। ये दरदरा हमने चॉपर में चॉप कर लिया है। और ये देखिए तुरई हमारी उलटते पलटते भुन चुकी हैं। तो अब चलिए देखिए कितना नरम हो गई हैं तुरई। तो इनके छिलके को ऊपर से हम हटाएंगे। तो चलिए देखते हैं कैसे हटाना है। ये देखिए गाइस, इस तरह से चाकू ले लेंगे और इसके छिलके को हम हटा देंगे। ये देखिए इस तरह से हम हटाएंगे तो सारे छिलके आसानी से हट जाएंगे। ये देख सकते हैं क्योंकि भुन गई है अच्छे से तो ये अच्छे से हो गई है। कहीं कहीं जैसे थोड़ा सा कच्ची भी रह गई है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी इसको हम और देखेंगे, ठीक है, तो उस हिसाब से हम बताएंगे क्या करना है। एक बात और गाइस, अगर आप कच्चा खाना चाह, मतलब सब चीज़ें कच्ची डालना चाहते हैं, जैसे प्याज वगैरह इसमें जो ऐड करेंगे वो कच्चा डालना चाहते हैं, तो थोड़ा सा और अच्छे से पका लें। तो ये देखिए सारी हमने कट कर ली है छील करके अच्छे से। अब इनको हम छोटे छोटे टुकड़ों में करेंगे जिससे कि जो थोड़ी बहुत अगर कसर रह गई हो हमारी वो भी कुक हो जाए। तो देखिए इसमें हम डाल देंगे चार से पाँच स्पून ऑयल, क्योंकि इसमें ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। तो ये देखिए इस तरह से अब इसमें हमने डाल दिया एक टेबल स्पून ज़ीरा, और जो हमने चॉप करके रखा था अदरक और लहसुन और अदरक लहसुन प्याज और हरी मिर्च कट करके रखी थी बारीक बारीक, इसको हमने भून लिया। देखिए ट्रांसपेरेंट दिखने लगा है अच्छे से। तो अब इसमें हम मसाले डालेंगे जैसे कि हल्दी पाउडर, और ऐड करेंगे हम धनिया पाउडर। देखिए हल्दी पाउडर नहीं डालना चाहते तो मत डालें, लेकिन कलर के लिए थोड़ा सा हो जाता है। और देखिए हमने लाल मिर्च पाउडर नहीं ऐड किया हुआ है क्योंकि हमने इसमें हरी मिर्च काटी थी, ये हमारे बच्चों को बहुत अच्छा लगता है, इस वजह से हमने इसको डाला है। ये डाल दिया हमने हींग। तो इन सभी मसालों को हम भून लेंगे इसमें। और ये देखिए भुन गए हैं। तो अब हम डाल देंगे इसमें थोड़ा सा अपना जो नेनुआ काट के, थोड़ा सा नहीं मतलब जो नेनुआ काट के रखा था वो डाल देंगे अपना, और इसको हम चलाते हुए मिक्स करेंगे। और इसमें अब हम डाल देंगे फ्लेवर पूरा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, जिससे कि अच्छे से हो जाएगा। और इसमें अब हम डालेंगे थोड़ा सा पानी। अभी देख सकते हैं ये मिक्स कर देंगे, बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालना है। लेकिन एक बात और गाइस याद रखिएगा, बनती हुई सब्जी में आप ठंडा पानी ना ऐड करें, तो आप गर्म पानी ही ऐड करें, जिससे कि टेस्ट उसका बढ़ जाएगा। तो देखिए दो स्पून हमने पानी सिर्फ ऐड किया हुआ है। और अब इसको हम धीमी फ्लेम पर कुक करेंगे ढक करके। अगर हम ढक करके कुक करेंगे ना धीमी फ्लेम पर, तो ये अच्छे से कुक हो जाएगा। जो थोड़ा बहुत रह गया होगा तो वो भी कुक हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से हम पका लेंगे। देखिए पानी जो तुरई थी उन्होंने भी पानी अपना रिलीज़ कर दिया है। तो इस तरह से देख लेंगे, ये देखिए इस तरह से हम देख लेंगे। अभी हमारी नहीं बनी है तो इसको अभी और हम पका लेंगे अच्छे से ढक करके। तो देखिए देख ही रहे हैं अभी हमारा पक चुका है। तो ये क्या करेंगे, हम एक पोटैटो मैशर ले लेंगे, इससे अपनी तुरई को या नेनुआ को हम ऐसे मैश कर देंगे, जिससे कि ये भरते के फॉर्म में आ जाएगा। तो ये देखिए आ चुका है हमारा भरते के फॉर्म में। देखिए आप अगर राइस के साथ खाना चाहते हैं तो आप इसी तरह से निकाल लें, मतलब बंद कर दें फ्लेम, और इसमें आप कस्तूरी मेथी डाल दें। मगर हमें अभी और पकाना है क्योंकि हमें चपाती के लिए बनाना है, तो उस हिसाब से थोड़ा सा और हम कुक करेंगे थिकनेस के लिए हल्का सा। तो आप देख सकते हैं अब इसमें हम डाल देंगे कस्तूरी मेथी। ये हमारी होममेड कस्तूरी मेथी है जो कि हमने वीडियो वीडियो डाल रखी है अपने यूट्यूब चैनल पर, तो आप लोग अगर देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। इसको मिक्स करते हुए थोड़ा सा और फ्राई करेंगे अच्छे से। देखिए ऑयल दिखने लगे, बस इतना हमें इसे फ्राई करना है क्योंकि हम इसको चपाती के साथ खाएंगे। तो आप नॉन नान, चपाती या फिर आप राइस के साथ, जिसके साथ भी खाना चाहें, बहुत टेस्टी लगता है। और चाहे जब खाएं। तो देखिए इसमें ऑयल आ गया है, बाहर दिखने लगा है अच्छे से। तो ये अच्छे से फ्राई हो चुकी है हमारी। तो चलिए देख सकते हैं अब इसमें इसकी फ्लेम को करेंगे बंद और इसे अब हम सर्व करने के लिए रेडी करेंगे। देख सकते हैं इस तरह से। तो गाइज़ ये बहुत यम्मी लगता है। देखिए ऑयल कितने अच्छे से निकल आया है। और इसको अब हम गाइज़ ये टिफ़िन फ्रेंडली भी है, आप टिफ़िन में भी रख सकते हैं। तो देखिए इसको थोड़ा सा चटपटा स्वाद देने के लिए चाट मसाला ऐड किया है। देखिए अगर हम पहले ही चाट मसाला ऐड कर देते हैं तो इसमें जो चाट मसाला में जो खट्टापन होता है वो हमारा उड़ जाता है, इस वजह से हमने ऐसे डाला हुआ है। आप इसकी जगह पर खट्टास के लिए आप टमाटर भी ऐड कर सकते हैं, जिस टाइम हमने प्याज डाला था उस टाइम पर, या फिर नींबू ऐड कर सकते हैं। और चलिए सर्व करते हैं। तो ये देखिए गाइस यम्मी टेस्टी turai Ka Bharta या turai ka chokha बनकर तैयार है। और गाइस इसे आप टिफ़िन में चपाती के साथ भर कर के दीजिए बच्चों को, बिल्कुल उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे, इतना अच्छा बच्चों को लगेगा। जो बच्चे बिल्कुल तुरई नहीं खाते, क्योंकि इसमें पता ही नहीं चल पाएगा उनको कि ये turai Ka Bharta है, इतना स्वाद आएगा इसमें। तो इसी तरह हमारे वीडियो को देखिए। अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। एक बात और गाइस, इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे जो चैनल पर है उस पर जाएं और विज़िट करें और देखें नई नई तरीके की रेसिपीज़। तो मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट recipe के साथ। Bye bye.